Hello everyone, welcome to EduTap Himachal So, आज के जो आपको morning में telegram channel पर questions मिले होंगे वो आपको मिले होंगे general studies 3 के और ये जो questions थे ये आपके थे Himachal GK से related इसमें आपको tourism से related 4 questions मिले होंगे I hope कि आप लोगों ने उनके जो answers है वो लिखे होंगे और उसी का ही हम discussion करने वाले हैं जो आज का first question था, वो था types of tourism religious adventure heritage, importance of tourist destination in Himachal Pradish तो इसके base पर जो पहला question बनाया गया था कि describe religious tourism in the context of the state of Himachal Pradish तो ये हमारा topic है, ये GS3 में given है subunit 3 का ये topic है, GS3 का तो ये था religious tourism से related कि Himachal के context में आपको इसको लिखना था तो religious जो tourism है, देखो वो Himachal के अगर हम बात करते हैं तो Himachal को तो बोला ही दे भूमी जाता है तो इसलिए ये बहुत important एक aspect है Himachal के point of view से और अगर हमें इसकी definition लिखनी है एक line में तो हम इसमें डाल सकते थे religious tourism can be described as travel undertaken to visit a place, building or a shrine which is sacred तो Himachal में इसे बहुत सारे places है बहुत सारी से shrines है, buildings है जो की पूजनिया है अब इसके कुछ features की और हम किस तरह से इसको elaborate कर सकते थे तो Himachal को as a abode of the gods बोला जाता है तो देभूमी के नाम से इसको जाना जाता है वहाँ पर आपको spiritual calmness जो है वो देखने को मिलती है यह क्या है shrine of all religion Himachal में आपको Hindu temples ही नहीं साथ ही साथ आपको वहाँ पर churches होगे गुरुद्वारा होगे, Buddhist monasteries होगी अब यहाँ पर आपको example देने की जुरूरत है यहाँ पर भी आप example दे सकते हो ठीक है और यहाँ पर भी जैसे की Christ Church हो गया शिमला में Ponta Sahib का गुरुद्वारा हो गया Tabo Monastery हो गई ठीक है और Key Monastery हो गई गुरुघंडाल जो भी आपको याद आते हैं उस टाइम पर वो आपको यहाँ पर example के तोर पर डालनी है ठीक है तो यहाँ पर यह पॉइंट भी आपका important हो जाता है अब जुरूरी नहीं है कि सारे ही लोग जो भी टूरिस्ट आते हैं वो religious ही हो ठीक है लेकिन कुछ लोग कैसे आते हैं जिनको history में इंटरस्ट होता है जिनको architecture में इंटरस्ट होता है जिनको art में इंटरस्ट होता है तो इस तरह के लोग भी विजिट कर सकते हैं, अगर किसी को नहीं इंटरस्ट है, तो अगर कोई place religious है, तो वहां का definitely जो वहां के कुछ history रही होगी, वहां का कुछ architecture different होगा, वहां का जो ठंका यहां पे जैसे paintings भी आप दा सकते हो, जो ठंका paintings है, उसको भी आप mention कर सकते हो as an example ठीक है, तो यह question 4 marker के लिए था, आपको 60 words में इसको लिखना था, तो यह कुछ points है, जो कि आप इसमें डाल सकते थे, next topic था, वो था social, economic and cultural implication of tourism से related, तो इस पे जो question बनाया गया था, वो था list the social and cultural implication of tourism, तो आप से जो पूछा गया था, social and cultural implication of tourism, ठीक है, तो इसकी अगर हम definition द tourism है, वो क्या involve करता है, movement of people from one place to another and interaction between people of all walk of life and the native people of the area, ठीक है, तो इसमें देखो, कि जो tourism है, उसमें obvious से बात है, कि जो लोग है, वो कहीं से भी, कि दुनिया के किसी भी कोने से आ सकते है, ठीक है, और जहां पर भी आएंगे, अगर हम हिमाचल की बात करते हैं, तो हिमाचल म ठीक है, अब उसके जो implication है, वो positive और negative दोनों हो सकते हैं, ठीक है, अगर हम negative social culture implication की बात करते हैं, तो identity crisis, ठीक है, अब जब लोग आएंगे, तो वो किसी और culture से हो सकते है, उनका जो dressing sense है, उनका जो बोल चाल है, वो different हो सकता है, अब जहां पर वो आएंगे वहां के native जो लो तो कुछ लोग क्या होते हैं, जो native लोग है, जो वहां पर tourist आएगा, वो उससे जादा influence हो जाता है, और उनकी तरह बनने की कोशिश करता है, जिससे की cultural loss हो जाता है, ठीक है, reduction of purity of language, ठीक है, अब जो कोई लोग बाहर से आते हैं, उनकी language different होगी, तो जो native लोग होंगे, वो अब ज़रूरी नहीं है कि सभी लोग अच्छे आएंगे, हो सकता है कि कोई जो है, जो किसी की values बहुत अच्छी होती है, किसी वे नहीं होती है, ठीक है, तो उस तरह की जो लोग है, जो native लोग है, वो उनको जिस तरह का behavior उनको का रहेगा, वो अपने में धालने की कोशिश करते है, तो यह कुछ negative impact है, टूरिजम के, ठीक है, जो कि native जो people होते है, जहाँ पर tourist आता, उनके लिए सही नहीं होता है, अब positive भी इसके implications होती है, जो कि है national integration, ठीक हो अगर लोगों का आना जाना होगा, तो जो कुछ positive चीज़े है, वो एक दूस्टे के साथ interchange हो सकती है, ज लोग आते हैं, वो कहीं remote area में चले जाते हैं, तो जो वहाँ के लोग है, वो उनसे inspire होके, कि education का कैसा role है, कि education की benefits होते है, वो वहाँ पर exchange कर सकते हैं, ठीक है, next है better living condition for locals, जो भी जहाँ पर tourist आएगा, definitely वहाँ पर जो economic situation होगी, वहाँ के area की, वो भी improve होगी, ठीक है, तो इ आपको ये mention करना है, कि जो social और cultural implication है tourism के, वो दोनों है, negative भी है और positive भी है, ठीक है, next जो हमारा topic था, जो question बना था, जिस topic से, वो है environmental concern of the industry, both positive and negative effects, including climate change, with reference to Himachal Pradesh, तो आपको environmental concern को describe करना था, tourism industry से related, और ये था हमारा Himachal Pradesh ही related है, ठीक है, तो describe the environmental concern of the tourism industry in Himachal Pradesh, अब जब, अब हमें जो definition है देखो, हमें कोशिश करनी है, कि जो question पूछा गया है, उसके regarding हम अपने definition को, विल्दे की, देने की कोशिश करें, ठीक है, अब यहाँ पर environmental concern है, और अगर यहाँ पर जो हमने देखा था, वो देखा था, social and culture implication, तो यहाँ पर जो definition बन सकती थी, वो क्या था, कि जो लोगों का जो movement होता है, लोगों के बीच में जो interaction होता है, तो हम इस तरह की definition हमने यहाँ पर दी, अब जो next question देखो, यहाँ पर आपसे environmental concern से लेटे चीज़े पूछी है, तो यहाँ प थोड़ा सा definition को according to question उसको modify किया गया, ठीक है, तो जो tourism है, वो क्या करता है, definitely huge number of people को किसी एक area हो गया, किसी एक place पर वो आते है, ठीक है, अब जरूरी नहीं है, जितने भी लोग आएंगे, अब उन सब का जो है, वो different attitude रहेगा, environment को लेके, कुछ अच्छा सोचेंगे, अगर हम हमाचलपदेश के point of view से देखने की बात कहते है, तो pressure on natural resources, ठीक है, अब जो अगर बहुत सारे लोग एक साथ आ जाते है, तो क्या होता है, जो हमारे natural resources है, उस पर definitely pressure पढ़ जाएगा, ठीक है, जैसे कि हमने देखे भी है crisis, शिमला में water crisis हो गये थे, ठीक है, traffic इतना जादा लग जाता है, तो ये सब चीजे जो water crisis in शिमला, ये आप example के तोर पर यहाँ पर डाल सकते हो, change in the landscape, अब अगर huge number में जो tourist आता है, तो definitely उतना infrastructure भी होना चाहिए, ठीक है, जिसके लिए कि हमें जो भी forest area है, उसको भी remove करना पड़ेगा, ठीक है, और agriculture land है, उसका भी use करेंगे, buildings, roads बगारा बनाने के लिए, ठीक है, ecological imbalance हो जाता है, ठीक है, ecological imbalance कैसा होगा है, कि अगर जो area से अगर हमें कहीं road ले जानी है, ठीक है, तो definitely जैसे आज कि हम देखते भी है, जो चंडेगर से शिमला का road बन रहा है, कि कितना जादा mountains है, उनको cut किया गया, ठीक है, त और उसके जो positive और negative impact से उसको हमें उसमें mention करना है, effect on biodiversity, definitely जो natural flora and phona है, ठीक है, अगर हम यह सब चीजे करते हैं, infrastructure को जादा बनाने की कोशिच करते हैं, ठीक है, roads को बनाने की कोशिच करते हैं, जो वहां का natural habitat होता है, flora and phona का, वो disturbed हो जाता है, तो वो भी कहीं न कहीं हमा of environmental stewardship, ठीक है, तो यह जो points है, ठीक है, आपको यहां पर 10 से 11 points है, तो आपको कोशिच करनी है कि at least 5 to 6 points आपके mind में रहने चाहिए, exam के perspective से, अब यह तो है concern, अब इसके majors क्या हो सकते हैं, जो majors है, वो देखो, कि strict implementation of environmental law, जो law बनाए गई है, उसका strictly उसको implement किया जाना चाहिए जिससे की, जो, एक तरह से जो sustainable development की जो हम बात करते हैं, आजकर, ठीक है, उस तरह से अगर हम अपने resources का use करेंगे, तो कहीं ना कहीं, जो future generation है, उनको, उनके लिए भी चीज़े safe रहेगी, increased awareness, awareness होनी चाहिए यह निए कि, अगर आप किसी, जो कोई tree है, उसको cut कर रहे हो, त उसकी जगा पे आपको दूस्टे trees को लगाना भी उतना ही जरूरी है, ठीक है, adoption of sustainable tourism, जो की, बहुत important है, हमें sustainable tourism की, जो हम बात करते हैं, जिसे की, जो हमारे resources का, जो limited use हम उसका करें, ठीक है, और जो आने वाले, जो generation है, उनके लिए भी resources को बचा के रखें, ठीक है, तो य जो important points लगते हैं, और एक structure, वे में किस तरह से answer होना चाहिए, उसके point of view से आप इसको लिख सकते हो, अपने accordingly, next जो question है, वो है concept of ecotourism and green tourism and their role in sustainable development of the state, ये जो topic है, इससे लिया गया है, आपके पूछा गया है, describe the concept of green tourism का concept पूछा गया है, और क्या है, its role in sustainable development of the state, ठीक है, तो यहाँ पर आपको पहले, जो question में पूछा है, concept of green tourism, पहले आपको इसको define करना है, फिर उसके बाद इसका, जो role in sustainable development of the state, वो पूछा गया है, तो उसके बाद आप इसको अपने answer में डालोगे, तो green tourism जो है, ठीक है, जैसे की समझ आ रहा है, कि जो green tourism है, आपका, वो करता है, I stand small scale tourism, जिसमें की, which involve visiting natural area, while minimizing environmental impact of travel, including ecological imbalance, loss of biodiversity, landscape changes, अब green tourism में, small scale tourism की यह बात करता है, कि इसमें आप जो natural areas, naturally, जो natural area है, वहाँ पर लोग जाएंगे, ठीक है, लेकिन यह small scale पर जाएंगे, ठीक है, जिसमें से का जो environment पर impact पड़ता है, वो सब बहुत minimum हो, ठीक है, जो ecological imbalance है, वो भी जादा ना हो, ठीक है, जो biodiversity का loss है, वो भी जादा ना हो, ठीक है, तो इस तरह का जो tourism है, उसको हम बोलते है, green tourism, ठीक है, तो green tourism से हमें क्या है, कि अगर huge, large scale पर जो tourists आएंगे, वो इस तरह के areas में जाएंगे, तो definitely जो natural resources उनका जादा use होगा, बट green tourism में हम क्या बात करते है, small scale tourism की बात करते है, ठीक है, अब इसमें जो role है green tourism का, in sustainable development of Himachal Pradesh, तो जो international institute of sustainable development define, वो क्या define करता है, sustainable development को कैसे define करता है, as the development that meets the need of the present without compromising the ability of future generation to meet their own needs, कि इस तरह के हम, इस तरह की हम development की बात करते है, जो future की generation है, उनको compromise ना करना पड़े, किसी भी resource से, ठीक है, अब इसमें तीन dimension है, as per the United Nation, जो वो तीन dimension है, वो है economic, social और environmental, ठीक है, तो role of green tourism in sustainable development can be understood as follows, तो हम इनी तीन जो हमारे dimension है, economical हो गया, social हो गया, और environmental हो गया, उसी के उपर हम बात करेंगे, जैसे environmental benefit हमने अलड़ी देखे, उपर वाले question में, उसी तरह से जो social है, उसको भी हमने देखने की कोशिश करी थी, concern and major with respect to green tourism, उसको भी इसमें mention किया गया है, ठीक है, तो इस तरह से जो आपका question है, वो इस तर से पूरा हो जाएगा, ठीक है, तो ये थे आपके questions जो कि tourism से related थे, tourism में आपको क्या करना है, कि हर एक aspect पे अपना answer तयार करना है, क्योंकि questions तो definitely आएगा ही, तो जो भी हमारे topics है, जो हमारा sub unit 3 है GS3 में, उसमें जितने भी topics गिवन है tourism से related, उस पे आप notes बनाकर उसको बार- क्योंकि ये बहुत important है, आपको इसमें 4 marker या फिर 8 marker या फिर 20 marker में question definitely देखने को मिलेगा, और जो हमारी test series है, ठीक है, वो भी आप ले सकते हो, जहां पर आपको main's की जो test series है, वो sectional और साथे साथ जो full length test होते है, वो इसमें available है, हिमाचल जीक है, इसमें section है, current affair है, model answers है, previous year की questions है, वो solve किये गए है, ठीक है, live down session है, तो ये जो price है, इसका नीचे description box में given है, तो अगर आपको practice करनी है, तो आप जो ये main's की test series है, इसको आप खरीज सकते हो, और main's का जो crash course है, ठीक है, जिसमें की आपको general studies की जो videos है, handouts है, PYQ है, हमाचल जीके है, जो previous year की questions है, य crash course में देखने को मिलेगा, और इसका भी जो price है, वो नीचे आपको discussion box में देखने को मिल जाएगा, तो ये थे आज की question, I hope कि आप लोगों के लिए ये helpful रहा होगा, जो भी आपको इसमें से points लगते हैं, कि आप अपने answer में डाल सकते हो, तो यहां से आप note कर सकते हो, और को कोशिश करो, ठेके, थेक को सो मच और अल थे वरी बेस्ट,